परिचय विद्याली की छुट्टी हो चिकी है, बहुत तेज वडशा हो रही है, राजू छाता निकाल कर खोल लेता है, और अपने घर की तरफ चल देता है, अचानक हवा का तेज जुँका आता है और उसका छाता उड़ा ले जाता है, वह पूरी तरह भी गया है, वह वायू की शक्ती के बारे में चकित होते हुए घर वापस आ जाता है, इस पार्ट में हम वायू के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे, उद्देश्य वायू हमारे चारों तरफ है, चारों तरफ देखिए, क्या आप वायू को देख सकते हैं, नहीं, क्यूंकि वायू पाड़दर्शी और रंगहीन है, एक काघस का बैग लीजिए, इसमें वायू भर कर इसके मूँ को बंद कर दीजिए, क्या यह फूला हुआ दिख रहा है, अब बैग में एक छेद कीजिए, क्या हुआ, बैग का आकार सिकुड जाता है, और अंतताह यह चप्टा हो जाता है, ऐसा इसलिए हुआ, क्यूंकि बैग के अंदर जो वायू थी, वो छेद से निकल गई, इस क्रिया से पता चलता है, कि वायू स्थान खेरती है, एक उपा और इसका मुँ बंद कर दीजिए, अब फिर से खुबारे का वजन कीजिए, क्या दोनों भारों में कोई अंतर है, इस क्रिया से प्रमानित होता है, कि वायू में भार होता है, वायू के गुण, अलग अलग स्वरूप और आकार के तीन खुबारे लीजिए, तीनों में वा अवा भरे खुबारे क्या एक दूसरे से भिन्ने नजर आ रहे हैं? क्यूंकि उनका मूद सवरूप और आकार भिन्ने भिन्ने था। वायू का कोई निश्च सवरूप या आकार नहीं होता। या उसी पात्र का सवरूप क्रहन कर लेती है जिसमें रखी जाती है। समीब के पार्क में जाएगे। एक सीधी रेखा में दौड़ना शुरू कर दीजिए। अपने शरीर पर एक रुमाल बांध लीजिए और दौड़ना जारी रखिए। क्या रुमाल नीचे गिरता है? नहीं यह नहीं गिरता। आजबास की वायू रुमाल पर दबाव डालती है और आपके शरीर से चिपकाए रहती है। यह गतिविधी प्रमानित करती है कि वायू दबाव आरुपित करती है। प्रित्वी के चारों तरफ की वायू को वायू मंडल कहते हैं। वायू मंडल द्वारा डाले जाने वाले दबाव को वायू मंडलिये दबाव कहते हैं। अधिक उचाई पर वायू का घनत्व कम हो जाता है। इसलिए उचाई बढ़ने के साथ ही वायू मंडलिये दबाव कम होता जाता है वायू के अवियव वायू गैसों का मिश्रण है हवा में मुख्यता तीन गैसें उपस्तित होती हैं नाइट्रोजन एन्टू आक्सीजन ओट्यू और कार्बन डायोकसाइड सी ओट्यू वायू में नाइट्रोजन 78 प्रतिशत आक्सीजन 21 प्रतिशत और कार्बन डायोकसाइड 0.04 प्रतिशत होती है इन तीन गैसों के अत्रिक्त वायू में जलवाश्प, धूल के कण और कुछ दूसरी गैसे भी होती हैं जिनहें नोबल गैस कहते हैं क्योंकि नोबल गैसें नगर्णे मात्रा में पाई जाती हैं इसलिए उन्हें विरल गैसे भी कहते हैं वायू के घटकों का महत्व वायू का प्रत्य घटक महत्वण है और निर्वाह के लिए इसकी एक भूमी का होती है आक्सीजन श्वसन के लिए आवशक होती है और इसलिए ये सभी प्राणियों के अस्तित्व के लिए जरूरी होती है यह देहन में सहयता करती है और जलने की प्रक्रिया में इसकी आवशकता होती है नाइट्रोजन प्रोटीन में उपस्तित होती है जो सभी सजीवों के लिए जरूरी होता है यहाँ पातपूं को प्रोटीन निर्मान में सहायता करता है यहाँ देहन में सहायता नहीं करती कार्बन डायोकसाइड प्रकाश संशिलेशन में सहायता करती है यहाँ पातपूं को केड़ों से खराब होने से बजाती है क्योंकि यहाँ जल में घुल जाती है इसलिए soft drinks बनाने में इसका प्रियोग होता है अगनी शामकों में carbon dioxide का प्रियोग होता है जल वाश्प जल चक्र में एक महतपून भूमी का निभाते हैं यह सूरे से विक्रित होने वाली इंफ्रारेड किरनों से प्रिथवी की रक्षा करके प्रिथवी के तापमान को संत्रित रखता है मृदा और जल में वायू एक मिट्टी में थोड़ी मृदा लीजिए और इसमें धीरे धीरे जल मिलाईए क्या आप मृदा में बनते बुलबुले देख रहे हैं? बुलबुले बनने का क्या कारण है? मृदा के कड़ों के बीच वायू रहती है जब जल को मृदा में मिलाते हैं तो वायू जल का इस्थान लेती है जिसके परिणाम सोरू बुलबुले बनते हैं मृदा में उपस्थित वायू पादपों के विकास को बढ़ावा देती है वायू जल में भी उपस्तित रहती है यह मचली और दूसरे जल में रहने वाले प्राणियों के निर्वहन में सहायता करती है वायू प्रदूशन सैम राश्ट्रिय विज्ञान केंद्र जाने के लिए रास्ते में है वहाँ बाहर के अच्छे मौसम का आनंद लेने के लिए कार का शीशा नीजे करता है काला धुआ छोड़ती एक बस बगल से गुजरी वहाँ खासने लगा आप जानते हैं क्यूं? गाड़ी से निकलने वाला धुआ वायू को प्रदूशित करता है जब इसे शौस के साथ अंदर लिया जाता है तो यहाँ शौसन नली और फेपड़े को उत्तेजित कर देता है कार खानों से निकलने वाले हानी कारक रसायन भी वायू को प्रदूशित करते हैं पेंट, वार्देश और स्प्रे में ऐसे रसायन होते हैं जिनसे वायू प्रदूशित होती है जहां कूडा करकट दबाया जाता है उस पटाव से हानी कारक रगय से निकलती है जो वायू को प्रदूशित करती है पवन शक्ति गतिशील वायू को पवन कहते हैं पवन बादलों को चलाते हैं और प्रिथ्वी पर समान रूप से विस्त्रित वर्षा कराते हैं। पवन शक्ती का प्रयोग विद्यूत उत्पादन बैटरी को चार्च करने जलनिकासी क्रिशी की सिंचाई इत्यादी में होता है। पवन शक्ती के प्रयोग का सबसे बड़ा लाब है कि पवन अक्षय है। इसके द्वारा जनित विद्यूत प्रदूशन मुक्त होती है। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। वायू में भार होता है। यह दबाओ आरोपित करती है और स्थान खेरती है। वायू का कोई निश्चित सरूप या आकार नहीं होता। वायू कई गैसों का मिश्रण होती है। वायू में नाइट्रोजन, आक्सीजन और कारबन डायोकसाइड, जलवाश्प, धूल के कन और कुछ दूसरी कैसे भी होती है। वायू के प्रते घटक की एक महतपून भूमिका होती है। गाडियों से निकलने वाला धूआ, कारखाने, पटाव, पेंट, वारनिश और स्प्रे वायू को प्रदूशित करते हैं। पवन शक्ती का प्रयोग, विद्युत उत्पादन, बैटरी को चार्ज करने, जलनिकासी, क्रिशी की सिंचाई इत्यादी में होता है। पवन उर्जा प्रदूशन मुक्त होती है।